हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं indrapal और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपनी वेबसाइट को जो है किसी नए डोमेन या फिर नई Hosting पे मूव कर सकते हैं बिना किसी plugin की मदद से। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे केसेस होते हैं जहां पर आपकी अगर Hosting एक्सपायर हो रही है या फिर कोई अन्य रीज़न है जिसके तहत आप जो है अपनी वेबसाइट को किसी नए डोमेन या फिर नई Hosting पे मूव करना चाहते हैं, जहाँ पर दोस्तों आप जो है बहुत सारी plugins की हेल्प लेते हैं अपनी वेबसाइट को मूव करने के लिए, लेकिन दोस्तों कुछ कारणवश आप जो है मूव नहीं कर पाते हैं। जैसे कि उनका जो है प्रीमियम एक्सटेंशन आपको परचेस करना पड़ता है या फिर प्रीमियम plugin आपको परचेस करनी पड़ती है, जो कि दोस्तों कोई कोई पर्सन उस एक्सपेंस को जो है अफोर्ड नहीं कर सकता है। यहाँ पे दोस्तों मैं एक बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपनी वेबसाइट को जो है किसी नए डोमेन या फिर नई Hosting पे मूव कर सकते हैं बिना किसी plugin की मदद से। तो इस वीडियो को जो है लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपनी एग्जिस्टिंग वेबसाइट को किसी नए डोमेन या फिर नई Hosting में मूव करने के लिए सबसे पहले उसका बैकअप आपको लेना है। तो जैसे कि दोस्तों हम हमारे केस में इस पर्टिकुलर वेबसाइट को जो है मूव करना चाहते हैं किसी दूसरे डोमेन पर, जैसे कि आप देख रहे हैं ग्रोसरी सुपरमार्केट theme, इस theme का हम जो है सबसे पहले बैकअप लेंगे। तो दोस्तों इसका बैकअप लेने के लिए मैं इसके Hosting पैनल में जाता हूँ। दोस्तों बैकअप लेने के लिए सबसे पहले हमें जो है फाइल मैनेजर सर्च करना है। तो हम बॉटम में स्क्रॉल करते हैं यहाँ पर। तो जैसे कि दोस्तों हमारा ये फाइल मैनेजर हमें यहाँ पे मिल चुका है, इसको हम क्लिक करेंगे। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे जो है पब्लिक एच टी एम एल एक फोल्डर दिया गया है, इसके अंदर हमारी जो है WordPress की फाइल्स दी गई हैं। बेसिकली दोस्तों अगर आप जो है सब डोमेन पे यूज़ करें या फिर जो है आपका एक प्राइमरी डोमेन है, प्राइमरी डोमेन है तो आपका जो है पब्लिक एच टी एम एल में इसकी फाइल्स मिल जाएंगी WordPress की। अगर दोस्तों आप जो है सब डोमेन यूज़ कर रहे हैं तो पब्लिक एच टी एम एल में ही आपका डोमेन का नाम होगा, उस पर्टिकुलर डोमेन पर राइट क्लिक करके उसको कंप्रेस करना है, मतलब जिप फाइल क्रिएट करनी है। बेसिकली दोस्तों हम जो है अपने पब्लिक एच टी एम एल को ही जिप फाइल में कन्वर्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे जो है बैक आते हैं। तो दोस्तों इस फोल्डर को हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। दोस्तों फोल्डर पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि आपका कंप्रेस होगा या फिर जिप फाइल क्रिएट करने के लिए कोई ऑप्शन होगा, उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है किसी भी फोल्डर को जो है जिप फाइल में कन्वर्ट करने के लिए। हम इसको यहाँ पे नाम दे देते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे जो है पेंट्री बाजार देते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है एक्सटेंशन सेलेक्ट करना है, अगर आपका कोई एक्सटेंशन नहीं है तो हम यहाँ पे जिप सेलेक्ट करते हैं और कंप्रेस बटन पे क्लिक करते हैं इसका बैकअप लेने के लिए। तो दोस्तों इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसको आप ऐसे ही रहने दीजिए जब तक ये पूरा कंप्रेस नहीं हो जाता है फाइल। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट की जो है बैकअप जिप फाइल क्रिएट हो चुकी है। इस फाइल को हम जो है डाउनलोड कर लेते हैं। तो डाउनलोड करने के लिए सिंपली हम इसको सिलेक्ट करेंगे और डाउनलोड बटन पर क्लिक करेंगे फाइल को डाउनलोड करने के लिए। तो दोस्तों हमारी फाइल जो है डाउनलोड हो रही है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों अपनी वेबसाइट की बैकअप जिप फाइल डाउनलोड करने के बाद इसका डेटाबेस आपको डाउनलोड करना होगा, मतलब बैकअप लेना होगा। तो इसके लिए दोस्तों आप जो है अपने सी पैनल में जा सकते हैं। सी पैनल में जाने के बाद दोस्तों आप P H P my admin एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप इस तरह का व्यू ओपन कर सकते हैं, मतलब आपका जो डेटाबेस है ओपन कर सकते हैं। अभी दोस्तों आपकी वेबसाइट की यहाँ पे सारी फाइल्स हैं, मतलब टेबल्स दी गई हैं डेटाबेस में। इन सभी टेबल्स को आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे जो है सिलेक्ट ऑल करता हूँ, मतलब चेक ऑल बटन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे दोस्तों एक्सपोर्ट बटन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आप जो है फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं और गो बटन पे क्लिक कीजिए इस डेटाबेस को एक्सपोर्ट करने के लिए।
तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा डेटाबेस भी बैकअप हो चुका है। अभी दोस्तों ये दोनों फाइल्स को आपको जो है अपलोड करना होगा आपके नए डोमेन पर या फिर सेम डोमेन पर न्यू Hosting में। तो आप कैसे करेंगे? तो इसके लिए दोस्तों हमने जैसे कि ऑलरेडी एक नया डोमेन क्रिएट करके रखा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि हमारा टेस्ट डोमेन है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं test domain dot वूचम डॉट कॉम। यहाँ पर दोस्तों आपके इस डोमेन की डायरेक्टरी में आपको इस फोल्डर को अपलोड करना होगा जो आपकी जिप फाइल है वेबसाइट की। तो उसको आप कैसे करेंगे? तो इसके लिए दोस्तों हम जो है फिर से अपनी Hosting पैनल में चलते हैं। दोस्तों Hosting पैनल में आने के बाद आपको इसकी फाइल डायरेक्टरी ओपन करनी होगी, मतलब फाइल मैनेजर में हमें क्लिक करना होगा इस टेस्ट डोमेन की फाइल डायरेक्टरी ओपन करने के लिए। दोस्तों फाइल मैनेजर पर जाने के बाद आपको अपने डोमेन का जो है डायरेक्टरी ओपन करना है। तो मैं यहाँ पे जो है अपने डोमेन की डायरेक्टरी ओपन करता हूँ। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है टेस्ट डोमेन, इसको हमें ओपन करना होगा और हमने जो जिप फाइल क्रिएट किया है उसको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो सेलेक्ट फाइल पर क्लिक करके उस फाइल को मैं यहाँ पे अपलोड करता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों हमारी जिप फाइल अपलोड हो चुकी है, इसको एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, मतलब अनजिप कर लेते हैं। दोस्तों हम जो है इसको एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। दोस्तों हमारी फाइल जो है एक्सट्रैक्ट हो चुकी है, चलिए इसको क्लोज करते हैं। और जो हमने जिप फाइल क्रिएट की थी उसको हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं बिकॉज उसका कोई भी यूज़ नहीं है अभी। इसका दोस्तों जिप फाइल को हमें यहाँ से ओपन करना होगा और जो भी आपकी फाइल्स हैं उसको आपको जो है मेन डायरेक्टरी में मूव करना होगा। तो सेलेक्ट ऑल करता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको मूव करना होगा नई डायरेक्टरी में। तो हमारा टेस्ट डोमेन है, यहाँ पर हम इसको जो है मूव करेंगे। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे पाथ देख सकते हैं टेस्ट डोमेन, यहाँ पर आपको मूव करना है, तो मूव कर लेते हैं। तो जैसे कि दोस्तों हमारी जो है टेस्ट डोमेन में सभी फाइल्स मूव हो चुकी हैं। अभी दोस्तों आपको जो एक्स्ट्रा फोल्डर है उसको आप डिलीट कर सकते हैं। जो हमारा पेंट्री बाजार का था उसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों हमने फोल्डर डिलीट कर दिया। अभी दोस्तों हमें जो है डेटाबेस इंपोर्ट करना होगा। मतलब दोस्तों हमने जो है डेटाबेस बैकअप लिया था अपनी वेबसाइट का, उसको हमें जो है न्यू डेटाबेस में इंपोर्ट करना होगा। तो इसके लिए दोस्तों हम जो है सी पैनल में फिर से जाते हैं और एक नया डेटाबेस क्रिएट करते हैं। तो नया डेटाबेस क्रिएट करने के लिए सिंपली आपको डेटाबेस में जाना है। यहाँ पे दोस्तों डेटाबेस का आपको नाम देना है, तो हम यहाँ पे जो है टेस्ट डोमेन लिखते हैं या फिर दोस्तों कोई भी नाम आप दे सकते हैं। इसका दोस्तों आपको जो है डेटाबेस का यूज़र क्रिएट करना है, तो हम यहाँ पे जो है टेस्ट यूज़र करते हैं। दोस्तों डेटाबेस यूज़र क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे जो है पासवर्ड देना होगा, तो हम यहाँ पे जो है एक नया पासवर्ड क्रिएट करते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा नया पासवर्ड क्रिएट हो चुका है जो कि है टेस्ट डोमेन एट 123। इसको दोस्तों हम जो है क्रिएट करते हैं। दोस्तों हमारा डेटाबेस क्रिएट हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों इस डेटाबेस के नाम को आपको यहाँ से कॉपी करना होगा।
और दोस्तों आपका जो डेटाबेस यूज़र है उसको भी आपको यहाँ से कॉपी करना होगा और जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया था वो पासवर्ड भी आपको लिखना होगा। तो दोस्तों हमें जो है डेटाबेस की तीनों चीज़ें यहाँ पे मिल चुकी हैं, जैसे कि डेटाबेस का नाम, डेटाबेस का यूज़र और डेटाबेस का पासवर्ड। अभी दोस्तों इस डेटाबेस को आपको एक्सेस करना होगा, तो मैं इस डेटाबेस को यहाँ से एक्सेस करता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा डेटाबेस कंप्लीटली ब्लैंक है। तो सिंपली दोस्तों हम यहाँ पे जो है इंपोर्ट बटन पे क्लिक करेंगे। जो दोस्तों हमने वेबसाइट का अपना डेटाबेस बैकअप लिया था उसको हमें यहाँ पे इंपोर्ट करना होगा। तो हम यहाँ पे चूज़ फाइल पे क्लिक करते हैं और डेटाबेस को आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो है गो बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे कि दोस्तों हमारे डेटाबेस में सारी टेबल्स जो है इंपोर्ट हो चुकी है। अभी दोस्तों इस डेटाबेस में कुछ सेटिंग्स आपको करनी होंगी। तो सेटिंग्स करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें लिखा हुआ है डब्ल्यू पी ऑप्शन, इसको आपको ओपन करना है और जो आपका साइट यूआरएल और होम यूआरएल है इन दोनों को आपको चेंज करना है। तो सिंपली दोस्तों एडिट बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे कि दोस्तों हमारे केस में जो है टेस्ट डोमेन हमारा न्यू डोमेन है, तो हम यहाँ पे इसको लिखेंगे टेस्ट डोमेन को। तो आप यहाँ पे एच टी टी पी एस या फिर एच टी टी पी ऐड कर सकते हैं, test domain dot वूचम डॉट कॉम। इस डोमेन को दोस्तों आप यहाँ से कॉपी करके गो बटन पे क्लिक कर लीजिए। इसका दोस्तों आपको होम यूआरएल भी चेंज करना है, तो सिंपली आप यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं या फिर लिख सकते हैं और गो बटन पे क्लिक कीजिए। तो जैसे कि दोस्तों हमारा site URL home URL change हो चुका है। अभी दोस्तों आपकी जो है वेबसाइट के एडमिन डिटेल्स आपको चेंज करनी होंगी, तो इसके लिए दोस्तों आप यहाँ पे जो है डेटाबेस पे फिर से क्लिक कर सकते हैं। आप नीचे अगर स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे एक यूजर्स मिल जाएगा, डब्ल्यू पी यूजर्स, इस पर आपको क्लिक करना है और दोस्तों जो भी आपका एडमिन यूज़र है उसको आपको एडिट करना है। यहाँ पे दोस्तों सारी चीज़ें आप जो है मैनुअली चेंज कर सकते हैं। इसका दोस्तों आप यहाँ पे जो है नाम चेंज कर सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे जो है टेस्ट डोमेन लिखते हैं। आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ पे जो है एम डी फाइव सेलेक्ट करना है और जो भी नया पासवर्ड आप देना चाहते हैं वो आप नया पासवर्ड दे सकते हैं। इसका दोस्तों आप यहाँ पे जो है नाम चेंज कर सकते हैं, सेम नाम यहाँ से कॉपी पेस्ट करता हूँ। इसकी ईमेल आईडी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जो भी आप ईमेल आईडी रखना चाहते हैं वो ईमेल आईडी सिंपली आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। आप यहाँ पे यूआरएल फिर से चेंज कर दीजिए। इसका दोस्तों आप यहाँ पे जो है डिस्प्ले नेम चेंज कर सकते हैं, तो सेम डिस्प्ले नेम यहाँ से कॉपी करते हैं और पेस्ट करते हैं और आपको दोस्तों गो बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे सारे चेंजेस हो चुके हैं। अभी दोस्तों इस डेटाबेस को हमें जो है फाइल मैनेजर से लिंक करना होगा, तो वो आप कैसे करेंगे, तो इसके लिए दोस्तों हम जो है डेटाबेस को क्लोज करते हैं यहाँ से और फाइल मैनेजर में चलते हैं। फाइल मैनेजर में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक डब्ल्यू पी कॉन्फिग फाइल मिल जाएगी, इस फाइल को आपको एडिट करना है। तो मैं इस फाइल को एडिट करता हूँ। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल कीजिए, यहाँ पे दोस्तों आपको जो है database name, database user, database password ये आपको यहाँ पे चेंज करना होगा। तो बेसिकली दोस्तों हमने ऑलरेडी यहाँ पे कॉपी करके रखा था, तो हम यहाँ पे जो है डेटाबेस कॉपी करते हैं। तो इस डेटाबेस नेम को आपको यहाँ पे रिप्लेस करना है, डेटाबेस यूज़र का नाम भी आपको यहाँ पे ऐड करना है और जो आपका डेटाबेस पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे जो है डेटाबेस होस्ट देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको लोकल होस्ट लिखना है। लोकल होस्ट बेसिकली आपका जो है डेटाबेस में यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है। इसको आप कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लोकल होस्ट लिख देना है और दोस्तों इस फाइल को आपको जो है सेव कर देना है। तो इस फाइल को मैं यहाँ से सेव कर देता हूँ। दोस्तों हमारी फाइल जो है सेव हो चुकी है। चलिए इसको रिलोड कर देते हैं एक बार। दोस्तों हमारी वेबसाइट रिलेटेड सारे चेंजेस हो चुके हैं। चलिए वेबसाइट को एक्सेस करके देख लेते हैं। तो इसके लिए दोस्तों हम नई विंडो ओपन करते हैं और इसमें दोस्तों हम अपने डोमेन का नाम देते हैं, जो कि हमारे test domain dot वूचम डॉट कॉम। तो जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमारी वेबसाइट जो है सक्सेसफुली लोड हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों इसके एडमिन पैनल में लॉगिन कर लेते हैं। हमने दूसरे यूज़र नेम दिए थे, जैसे कि दोस्तों हमने जो है नया यूज़र क्रिएट किया था एडमिन, तो हम यहाँ पे लिखते हैं टेस्ट डोमेन जो हमारा यूज़र नेम है, और हमारा जो पासवर्ड था टेस्ट डोमेन एट 123। और आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करना है वेबसाइट में लॉगिन करने के लिए। तो जैसे कि दोस्तों हमारी जो है एडमिन पैनल भी लॉगिन हो चुका है। अभी सिंपली दोस्तों आपको बॉटम में स्क्रॉल करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स, जिसमें आपको पर्मा लिंक्स में जाना है और दोस्तों आपको यहाँ पे जो है सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप जो है बड़ी आसानी से अपनी वेबसाइट को जो है किसी नए डोमेन या फिर नई Hosting पे मूव कर सकते हैं बिना किसी plugin की मदद से।
मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कुछ सुझाव या फिर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को जरूर Subscribe कीजिए, because इस तरह के वीडियोज़ मैं हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.